चलिए दोस्तों, मैं लेकर आ गया हूं एक और जबरदस्त कंपैरिजन वीडियो जहां हम कंपेयर करेंगे Oppo Reno 4 Pro को OnePlus Nord के साथ। आपको बता दें Oppo Reno 4 Pro का इंडिया में एक ही रैम वेरिएंट लॉन्च हुआ है जो कि आठ जीबी रैम और अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ आता है और इसे इंडिया में चौंतीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए में बेचा जाएगा। वहीं OnePlus Nord का प्राइस इंडिया में लगभग पच्चीस हजार रुपए से स्टार्ट होता है। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि क्या Oppo Reno 4 Pro अपने प्राइस के हिसाब से सही फोन है या इसकी जगह आप पच्चीस हजार वाला OnePlus Nord खरीद सकते हैं, और वैसे भी जहां नौ हजार रुपए सेव हो रहे हो वहां कंपैरिजन में क्या बुराई है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों पहले हम OnePlus Nord की बात करेंगे। ये स्मार्टफोन कंपनी का एक मिड रेंज स्मार्टफोन है प्राइस के हिसाब से। इसके डिजाइन की बात करें तो इस स्मार्टफोन का डिजाइन किसी प्रीमियम स्मार्टफोन जैसा फील देता है। इस फोन के फ्रंट और बैक में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है और इसमें प्लास्टिक फ्रेम को मेटेलिक फिनिश के साथ दिया गया है, जिसमें मेटल के बटन दिए गए हैं। कुल मिलाकर OnePlus का ये फोन हाई क्वालिटी डिजाइन और इंप्रेसिव बिल्ड के साथ आता है। दोस्तों मैंने स्टार्टिंग में क्या कहा था, ये एक मिड रेंज स्मार्टफोन है लेकिन प्राइस के हिसाब से इसका डिजाइन किसी प्रीमियम स्मार्टफोन से कम नहीं है। चलिए अब देखते हैं कि Oppo Reno 4 Pro के डिजाइन में क्या है। दोस्तों Oppo Reno 4 Pro को लेकर मैं एक बात कहना चाहूंगा, ये स्मार्टफोन अपने फर्स्ट इंप्रेशन में ही दिल जीत लेता है। अब आप कहेंगे कैसे, चलिए आपको बताता हूं। सबसे पहले इसमें आपको कवर्ड ग्लास मिलता है, फ्रंट और बैक दोनों साइड में गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन है। डिस्प्ले में बेजल्स बहुत कम है, ऐसे में आपको इसमें वीडियो व्यूइंग का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा मिलने वाला है। और इस फोन की जो एक सबसे खास बात है वो ये है कि फोन बहुत हल्का है। दोस्तों दोनों फोन के डिजाइन के बारे में मैंने आपको बता दिया और मेरा ये मानना है कि OnePlus Nord की जगह Oppo Reno 4 Pro चौंतीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए में आपको एक अच्छा डिजाइन दे रहा है। क्या आप मेरी इस बात से एग्री करते हैं? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। हम चलते हैं डिस्प्ले की तरफ। दोस्तों OnePlus Nord में डिस्प्ले दी गई है 6.44 इंच की और इसमें आपको एस्पेक्ट रेशियो मिलता है ट्वेंटी रेशियो नाइन का। और सबसे बड़ी इसकी बात यह है कि इसमें आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। इसकी डिस्प्ले HDR10 support और ten eighty into twenty four zero zero pixels resolution के साथ आती है। इस डिस्प्ले की ब्राइटनेस 2048 लेवल की है जो वाइब्रेंट कलर प्रोड्यूस करता है और इसमें रीडिंग मोड और नाइट मोड दिया गया है। चलिए दोस्तों अब देखते हैं Oppo Reno 4 Pro की डिस्प्ले में है कितना दम। दोस्तों Oppo Reno 4 Pro में आपको मिलती है 6.5 इंच की full HD plus 3D borderless sense super AMOLED display. इसका रेजोल्यूशन ten eighty into twenty four zero zero pixel है और इसमें भी आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, साथ में 180 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट मिलता है। और एक बात जो मैंने इसकी डिस्प्ले को लेकर शुरू में ही बताई थी वो ये है कि इसमें आपको कवर्ड डिस्प्ले मिलती है। दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं, अभी हमें चिपसेट पर बात करनी है, फिर Camera है और फिर बैटरी। इन सबका कंपैरिजन करने के बाद मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा मुझे किस फोन में क्या पसंद आया। लेकिन फिलहाल आप डिस्प्ले को लेकर कमेंट कर सकते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए आपको किस फोन की डिस्प्ले ज्यादा पसंद आई। चलिए हम बात करते हैं चिपसेट की। दोस्तों OnePlus Nord में Qualcomm Snapdragon 765G का चिपसेट और 12 जीबी तक रैम दी गई है। और सबसे जरूरी बात, Snapdragon 765G प्रोसेसर का यूज Realme X50 5G और Motorola Moto Edge जैसे हाई एंड स्मार्टफोन में हुआ है। तो दोस्तों जहां तक बात है OnePlus Nord की, तो इसमें आपको पच्चीस हजार रुपए में बहुत अच्छा चिपसेट मिल रहा है, जिससे आप अच्छे से गेमिंग कर सकते हैं और इसमें आपको स्पीड भी बहुत अच्छी मिलेगी। और दोस्तों जहां तक बात है Oppo Reno 4 Pro की, तो इसमें आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 720G का चिपसेट और इस स्मार्टफोन में आठ जीबी रैम के साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी की स्टोरेज मिलती है। दोस्तों मुझे ऐसे लगता है कि इस स्मार्टफोन में Oppo यहाँ पर और ज़्यादा बेहतर कर सकती थी। वो ऐसे कि एक तो इस स्मार्टफोन के एक से ज़्यादा वेरिएंट दिए जाने चाहिए थे जो कि यूजर्स को नहीं मिले हैं। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि इंटरनेशनल मार्केट में जो Oppo Reno 4 Pro लॉन्च किया गया है उस स्मार्टफोन में आपको चिपसेट मिलता है Snapdragon 765G का और इंडिया में इस स्मार्टफोन में चिपसेट दिया गया है 720G। मुझे लगता है Oppo को यहाँ पर और बेहतर करना चाहिए था। फिलहाल हमें अभी बैटरी और Camera का कंपैरिजन करना है, तो चलिए अब Camera का कंपैरिजन करते हैं। दोस्तों OnePlus Nord में कुल छह Camera सेंसर दिए गए हैं, जहां चार Camera बैक पर हैं और दो Camera फ्रंट पर है। में 48 मेगापिक्सल का Camera है जो Sony IMX 586 सेंसर है और यह OIS और EIS सपोर्ट के साथ आता है। यह वही Camera सेंसर है जो OnePlus के फ्लैगशिप OnePlus 8 में भी दिया गया है। दूसरा Camera सेंसर की बात करें तो फोन में अल्ट्रा वाइड एंगल है जो कि 8 मेगापिक्सल का है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। इसके फ्रंट कैमरे की बात करें तो यहाँ पर 32 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेल्फी Camera और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल Camera है। दोस्तों इसके कैमरे को लेकर मैं आपसे एक बात कहना चाहूंगा, अगर तो लाइट अच्छी है तो इसकी Camera परफॉर्मेंस भी अच्छी है, लेकिन जैसे ही लाइट डाउन हुई Camera परफॉर्मेंस भी डाउन हो जाती है। मुझे उम्मीद है Oppo Reno 4 Pro के कैमरे में जरूर कुछ अच्छा होगा। दोस्तों Oppo Reno 4 Pro के रियर पैनल पर क्वाड रियर Camera सेटअप दिया गया है, जहां 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल Camera है और इसके साथ में 2 मेगापिक्सल का मोनो लेंस और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है। और इसके कैमरे की खास बात यह है कि इसका Camera आपको लो लाइट में भी अच्छे रिजल्ट देता है। इसमें आपको नाइट फ्लेयर पोर्ट्रेट मोड मिलता है। सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए इसमें आपको 32 मेगापिक्सल का फ्रंट Camera मिलता है। इसके कैमरे की एक और खास बात है और वो ये है कि इसके Camera ऐप में भी आपको कई सारे एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं। दोस्तों अब आ गई है बैटरी।
तो OnePlus Nord में आपको 4100 mAh की बैटरी मिलती है, जो कि वार्प चार्ज 30T technology को सपोर्ट करती है। गेमिंग की बात करें तो यहाँ पर इसकी बैटरी 4.5 से 5 घंटे का बैकअप देती है और, और 0 से 100% चार्ज होने में करीब 50 मिनट का समय लेती है। दोस्तों Oppo Reno 4 Pro में आपको 4000 mAh की बैटरी मिलती है, जहां पर 65 वॉट की वार्प चार्ज सपोर्ट मिलती है और इस बैटरी को 0 से 100% चार्ज होने में टाइम लगता है सिर्फ 30 मिनट। दोस्तों अब वीडियो के एंड में मैं आपको बता दूं मुझे किस स्मार्टफोन में क्या अच्छा लगा। जहां तक डिजाइन की बात है तो Oppo Reno 4 Pro का डिजाइन मुझे ज्यादा पसंद आया। उसके बाद डिस्प्ले है तो डिस्प्ले में भी मुझे Oppo Reno Pro ज्यादा पसंद आया, हालांकि OnePlus Nord की डिस्प्ले अच्छी है प्राइस के हिसाब से। इसके बाद प्रोसेसर है, प्रोसेसर मुझे पूरी तरह से पसंद आया OnePlus Nord का, मुझे Oppo Reno 4 Pro का प्रोसेसर इतना पसंद नहीं आया। उसके बाद है Camera, Camera में भी Oppo Reno 4 Pro मुझे ज़्यादा पसंद आया और बैटरी में भी Oppo Reno 4 Pro मुझे ज़्यादा पसंद आया। क्या आप मेरी इन बात सभी बातों से एग्री करते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। अगर आपका ओपिनियन मुझसे कुछ डिफरेंट है वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, और अगर आपने चैनल को भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।